करवा चोट के वरत में रखे इन बातों का ध्यान मिलेगा मन जाहा वर्दान मित्रू सादर जैशी कृष्णु हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ अचारिधर में इंदर शास्त्री। आज हम आपको करवा चोट के विशय में बताने जा रहे हैं। कार्तिक मास के कृष्ण प्रक्ष की चतूर्थी तिथी को करवा चोट या करक चतूर्थी के रूप में मनाये जाता है। करवा चौवत के दिन चान का दर्शन करने के बाद उनका पूजन अर्चन करके इस व्रत का समापन किया जाता है इस बार करवा चौवत का व्रत 17 अक्टोबर 2019 गुरुवार को होगा और इस दिन रात्री के समय चंद्रोदय 8 बच करके 15 मिनिट पर होगा करवा चौवत के दिन सभी महिलाएं अपने पती की लंबी आयो के लिए इस व्रत को करती है इस व्रत को निर्जला व्रत किया जाता है सुभा से लेकर के चंद्रो दै तक निर्जला व्रत किया जाता है इवं चंद्रमा का उदै होने के साथ ही चंद्रमा का पूजन करके अपने पती का पूजन करके उनकी आरतियम उनका आशिरवार लेके ही उनके हाथों से जल ग्रहन किया जाता है इस्त्री को सक्ती का रूप माना जाता है इसलिए उसे ये वर्दान मिला है कि वो जीस चीज के लिए भी तब करेगी उसे उसका फल अवश्य प्राप्त होगा पुरानी कथाओं में सावित्री अपने पती को यमराज से वापस ले आती है याने इस्त्री में इतनी शक्ती होती है कि यदि वो चाहे तो कुछ भी हासिल कर सकती है इसलिए महिलाएं करबा चोवत के रूप में अपने पती की लंबी उम्र के लिए एक तरह से तब करती है तब का अर्थ होता है किसी चीज को त्यागना और किसी एक दिशा में आगे बढ़ना पहले के जमाने में रिशी मुनी इसलिए तब करते थे कि और सिद्धी को वह प्राप्त करते थे इसलिए इस दिन सभी महिलाएं निर्जला वरत रखती है चोद का चान हमेशा देर से निकलता है ये एक तरह से महिलाओं की परिक्षा होती है और वो अपने पती के लिए कितना त्याग कर सकती है कई बार तो देर रात तक चान नहीं दिखता है ये मौसम ऐसा होता है कि कई बार बादल घिर जाते हैं और चान नजर नहीं आता है ऐसे में महिलाओं को देर रात या अगले दिन तक अपना व्रत नहीं तोड़ पाती है करवा चवत के दिन सुभा सूर्यो दै से पहले अपनी सास बहू को सरगी देती है जिसमें बहू के लिए कपड़े और सुहाग की वस्तुएं मिठाई चूडी बिंडी सिंदूर और फेनिया फ्रूट्स ड्राय फ्रूट्स नारियल आदी रखा जाता है सास द्वारा दी गई सरगी से बहू अपने व्रत की शुरुवात करती है अगर साथ सांत में नहीं है तो बहू को पेसे भीजवा सकती है ताकि वो अपने लिए सरगी का सारा सामान खरीच सके सुर्योदै से पहले सास की दी हुई फेनिया बनाकर पहले अपने घर के पूर्वजों के लिए गाय के लिए कुते के लिए कौवे के लिए अलग हिस्सा रख ले फिर अपने पती और परिवार के लोगों के लिए भी अलग निकाल ले उसके बाद फेनिया और सास के दिये हुए फ्रूट्स ड्राइब फ्रूट्स नारियल खाकर ही वरत का शुभारंब सुर्यो दै के पश्चात करना चाहिए फिर सास के दिवे कपड़े पहन करके स्रंगार में वही चीजों का उप्योग करना चाहिए यदि सास नहीं है तो आप सर्गी का सामान स्वयम लेकर आए और किसी भी बुजुर्ग महिला के माध्यम से या किसी ब्राम्हनी के माध्यम से या कोई भी वरिष्ट महिला के माध्यम से या कोई अन्य महिला के माध्यम से भी आशिरवात सुरूप में वह स्वर्गी का सामान आप प्राप्त कर सकते हैं करवा चवत की पूजा में विशेश तोर से तो शाम को जब चंद्रोदय होगा तब उनका पूजन करना चाहिए लेकिन उसके पहले भगवान गोरी शंकर का माता पार्वती का कार्तिक स्वामी का याने शंकर परिवार का पूरा पूजन पाथ करके भगवान गणेश जी का अच्छी प्रकार से पूजन पाथ करके जो है कथा का स्रवन करना चाहिए और सूर्यास्त के पहले एक बार पूजन करके कथा स्रवन कर लीनी चाहिए और इसकी कथा जब सुनते हैं तो उस समय कुछ अनाज और मिठाई सांत में रखते हुए कथा क बटाती है और वो तब तक गाना गाती रहती है जब तक उनकी ठाली एक उनके पास नहीं पहुच जाती जो अकेले पूजा करते हैं वो ठाली नहीं बटा सकते हैं ऐसे में आप अकेले कहानी पढ़ सकती है और किसी अन्य माध्यम से भी आप कहानी पढ़ सकती है सुन सकती ह मोबाइल के माध्यम से भी आप या फिर अन्य किसी माध्यम से आप कहानी या कथा सुन सकती है लेकिन कहानी और कथा सुनते समय हुंकार याने हुम का उच्चारण अवश्य करना चाहिए ये इस बात का प्रमान माना जाता है कि आपने कथा सुनी है या नहीं सुनी है पहले के जमाने में बहुए दिन भर काम करके इतनी ठक जाती थी कि जब सास कथा सुनाती थी तो वो सो जाती थी इसलिए कहानी या कथा सुनते समय हुंकारा भरने की रिवाज पहले से है हुंकारा में जो है ओम का उच्चारण भी आप कर सकते हैं ताकि ये प्रमानित हो सके कि आपने कथा सुनी या न सुनी। बहु को कथा सुनने के बाद सास के लिए बायना निकालना होता है। जिसमें मठिया, गुलगुले, आदी हर कोई अपने-अपने हिसाब से कुछ नकुछ मीठा बायना जरूर रखती है। सास के लिए कपड़े, सुहाक का सामान, पानी का लोटा जिसमें उपर कुछ अनाज हो ताकि हमारे घर में हमेशा धन-धान निभरा रहे। शगुन का पैसा उसके उपर अवश्य रखे। जिस तरह सास आपके लिए सुहाक का सामान, कपड़े, मीठा और शगुन रखती है। उसी तरह आपको भी सास के लिए बायना निकालते समय उसमें ये सभी चीजे रखना चाहिए। बहु पूजा करने और कथा सुनने के बाद सास का बायना निकालती है। जब बहु इस व्रत की शुरुवात करती है तो सास उसे करवा देती है। उसी तरह बहु भी सास को करवा देती है। जब आप पूजा करते हो, कथा सुनते हो, उस समय आपको दो करवे रखने होते हैं। एक वो जिससे आप अर्ग देते हैं, यानि जिसे आपकी सास ने दिया था, दूसरा वो जिसमें पानी भर करके आप बाइना देते हैं, और देते समय अपनी सास को देती है, सास उस पानी को किसी पोधे में डाल देती है, और अपने पानी वाले लोटे से चंद्रमा को अर्ग मिट्टी का करवा महलाएं इसलिए लेती है क्योंकि आप इसे विसर्जित कर सकती है मिट्टी का करवा सबसे उत्तम माना गया है यदि नहों तो इस्टील और तामवै आदी का भी करवा प्रयोग कर सकते हैं सिर्फ उसमें बंधी हुई मोली को बदल दे और उसका पूजन करके उसके उपर ओम अत्वा स्वस्तिक का निशान बना देना चाहिए सास पूजा करने और कथा सुनने के बाद अपनी बहु को याग्या देती है कि अब तुम जाकर के किसी भी प्रकार का कोई भी जो है तरल पदार्थ जैसे जल दूद चाय इत्यादी का सेवन कर सकती हो और यदि आप पूरी तरह से नर्जला अवरत करने में असमर्थ हो हो तो दिन में पूजन करने के पश्चात अपनी सासु मा से आग्या ले करके जल दूद चाय इत्यादी का सेवन कर सकती हो नहीं तो रात के समय जब चंद्रोदै होगा तब चंद्रमा का पूजन करे और उसके बार अपने पतिदेव का पूजन करके उनका दर्शन करके उनके हाथों से जल आदी ग्रहन किया जाता है ऐसा कहा जाता है कि कथा कभी भी अकेले नहीं सुनना चाहिए इसलिए करवा के साथ गनेश जी की कथा भी सुनी जाती है गनेश जी को बच्चे का रूप माना जाता है और हम उस दिन खुद को पारवती का रूप मानते हैं करवाचवत का व्रत इस्त्री के पती और मा के बेटे के लिए रखा जाता है याने सास अपनी बहु से कहती है कि तुम मेरे बेटे की लंबी उम्र के लिए व्रत रखो फिर आगे चल करके आप भी अपने बेटे के लिए अपनी बहु से व्रत रखने को कहोगी इसलिए गणेश जी की पूजा की जाती है ताकि हमें एक पत्नी और एक मा की शक्ती प्राप्त हो सके जो महिलाएं नोकरी करती है काम करती है वो एक साप बोटल में सास के हाथों से देवे करवे का पानी आफिस में ले जाएं और सास का दिया हुआ कर्मा एक दम खाली न करे उसमें से थोड़ा बहुत पानी अवश्य रहने दे और थोड़ा थोड़ा पानी यदि चाहे तो वो आफिस में सास के द्वारा दिया गया है उसको पी सकती है और शगुन का कुछ पैसा जिस समय आप कथा पढ़ रही है उस सम अनाज से चंद्रमा को अर्ग देना चाहिए पानी के सांट में चंद्रमा को चांदी बहुत पसंद है क्योंकि वो शीतलता प्रदान करता है इसलिए अर्ग देते समय चांदी का लोटा सिक्का या अंगुठी हात में अवश्य रखे फिर जिस जल और अनाज को सांट में र चूडियां पहन करके जा सकती है यानि आप कुछ शंख्या में जो है चूडियां अवश्य पहन करके अपने कारिकरिस्थल पर जाना चाहिए कुवारी लड़कियां कैसे रखे करवाचोद का व्रत कई लोगों को यह कंफूजन रेता है कि कुवारी लड़कियां क्या करव व्रत खोल सकती है और अगले जन्म में और इस जन्म में उत्तम पती की प्राप्ती के लिए सभी को व्रत करना चाहिए जिस तरह डोली तारों की छवी में चाओं में जाती है और दुलन तब तक अपने चान को नहीं देख पाती है ठीक उसी तरह कुवारी लड़कियां प्रामान नहीं देना होता है कुवारी लड़कियों को तारे देखने के लिए छलनी का इस्तेमाल नहीं करना होता है क्योंकि उन्हें चलनी में किसी की मूरत भी नहीं देखनी होती है दिन भर ब्रत रखने के बाद दिन में पूजा और कथा सुनने के बाद शाम को जब महि का दीपक इसलिए रखा जाता है क्योंकि आटा भी अनाजी होता है फल ड्राइफ रूट्स मिठाई मिठाई की जगह घर में कोई भी बनी मिठाई आप रख सकते हैं और दो पानी के लोटे एक चंद्रमा को अर्ग देने के लिए और दूसरा जिससे आप पहले पती को पानी है फिर वो आपको पिलाते हैं पती को पहले पानी इसलिए पिलाये जाता है कि हम उन्हें परमेश्वर मान करके पहले उन्हें भोग लगाते हैं और फिर उसे खुद भी खाते हैं जिस तरह नवरात्री शिवरात्री आदी व्रत में हम सबसे पहले भगबान को भोग लगात अर्ग वाले लोटे का पानी न पिये फिर आप पती को ड्राइ फ्रूट्स और मिठाई खिलाएं और पती भी आपको ये सब चीज खिलाएंगे अर्ग देते समय वो चुन्नी अपने साथ जरूर ले जाएं जिसे आपने कथा सुनते समय पहन रखा था चंद्रमा को चल्नी में दिया रख करके उसमें से देखे फिर उसी चल्नी से तुरंत अपने पती को देखे चल्नी में दिया रखने का रिवाज इसलिए बना क्योंकि पहले के जमाने में जब स्ट्रीट लाइट्स नहीं हुआ करती थी तो महिलाएं चांद देखने के लिए के बाद छलनी में रखे दिये के प्रकाश में अपने पती को देख सके कई लोग जलते हुए दिये को पीछे फेकते हैं ऐसा नहीं करना चाहिए आप उस आटे के दिये को जलता हुआ वहीं पर छोड़ाए कई लोग दिये के बुझने को भी अपशकुन मानते हैं लेकिन ऐसा कुझ नहीं है यदि तेज हवा से दिया बुझ भी जाता है तो उसमें कोई अपशकुन नहीं मानना चाहिए फिर घर आकर के साथ मिलकर के भोजन करे फिर किसी भी पूझा के दिन सात्विक याने बिना लसुन प्याज वाला भोजन करना चाहिए गरबा चवत के दिन साथ पी भोजन करे पती पत्मी आपस में बिलकुल लड़े नहीं और सभी प्रकार से एक दूसरे से प्रेम रखे और उस दिन सोलह सरंगार करके सोभाग गिवती महिलाएं इस सुवरत का संपन करने का प्रयास करे साथ ही इस दिन जो है जूट नहीं बोलना चाहिए और किसी भी प्रकार का कोई गलत अनेतिक और इस प्रकार का कार नहीं करना चाहिए जिससे आपका प्रत भंग होता है साथ ही करवा चवत की रात्री में पती पत्नी को एक दूसरे से दूरी बना करके रखना चाहिए याने एक दूसरे का संसर्ग उनको नहीं करना चाहिए और उस दिन जो है ब्रह्मचरी का ब्रक्त अवश्य पालन करना चाहिए तो करवाचवत की जो रात्री होती है बड़ी दुरलब रात्री होती है और इस दिन चंद्रमा का पुजन करके पती का पुजन करने के बाद पती के हातों से जल गरहन किया जाता है यह वरत सुर्यो दै से लेकर के चंद्रो दै तक रेता है तो इसलिए इस वरत का आप पूरी निष्ठा भक्ति और शद्धा से अवश्य पालन करे यदि आपके मन में करवा चवत से संबंदित कोई और भी सवाल है तो आप अवश्य ही हमारे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा हम आपको उसका जवाब अवश्य ही देंगे तो आपको जो है हम यह जानकारी प्रस्तुत कर रहे हैं और आप सभी से आमना विनम्र अनुरोध है कि इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अभश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्न साधर धन्यवाल